कॉंग्रेस के वरिष्ट नीता और गुजराच से राजस्थाभार सांसद एहमद पतेल की निधन से राजस्थान कॉंग्रेस में शोग की लेहर है पूर डिप्टिसेम, सचिन पालेट और PCC चेफ गोवन सिंग डूटासरा ने भी पतेल की निधन को अपूर न्यक्ष्वती बताया है पटेल की निधन के बाद राजस्थान कॉंग्रिस में शोक के लहर चाही हुई है और पार्टी के नेता और कारेकरता पटेल को सोशल मीडिया पर शुधानजली दे रहे हैं शोकी लहर राजुस्तान कॉंग्रिस में भी चाई हुई है तमाम जो दिगज हैं वो उन्हें शुदहांजली दे रहे हैं सोशल मीडिया पर ट्वीट की जरीए पूर्वर डेप्टी सीम सचिन पालेट ने भी अपूर्णियक श्रती एहमद पतेल के निधन को बताया है और वाकई में जिस प्रकार का व्यक्तित्व उनका रहा मिलनसार व्यक्तित्व के धनी और सभी से संजदगी से पेश आना यह तमाम दोड़लब गुण उनमें थे प्रेमी यूगल ने फांसी का भंदा लगा कर रात में हत्या कर लिए एक ही पेड़ पर दोनों के शव लटकते मिले मामले की सूचा पाकर बिजराड पुलिस मौके पर पहुँची और मामले की जांच में पुलिस जुट गई है बिजराड के सरूपे का तलग गाम का यह पूरा मामला है जहां पर प्रेमी यूगल ने फांसी का भंदा लगा लिया और एक ही पेड़ पर दोनों के शव लटक मामले की जांच परताल में फिलहाल पुलिस जुट गई है अधिक जानकारी के लिए समवादता कमलेश फोन लाइन पर हमारे साथ फिलहाल जुट चुके हैं कमलेश क्या कुछ पूरी अपडेट कमलेश ये बताएं कि परिजनों से या फिर आसबास के लोगों से कोई जानकारी सामने आई एसी मनिसा कोई जानकारी सामने नहीं आई है फिलहाल जो बीजरार पुलिस अपूरे मामले की जांच कर रही है साथ ही मैं आपको ये बता दो कि चोटन शेतर में पिछले कई मैनों से एसी कई गटना है सामने आ रही है चलिए बहुत शुक्रिया तेमाम जानकारी साजह करने के लिए तो ये थे कमलेश हमारी समवादा था जिन्होंने बताया कि अब तक फिलहाल कोई जानकारी सामने नहीं आई है क्योंकि ये पूरा मामला पेश्वे आया है पुलिस फिलहाल जांच परताल पूरे मामले की कर तूरे ही है